नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर Election Pulse Madhya Pradesh चुनाव भोपाल से। यह चुनाव बहुत खास है। इसमें दो नेता अपना भविष्य जिस तरह से दांव पर लगाए हुए हैं, एक का तो भविष्य तकरीबन तय है। पहला नाम ज्योतिरादित्य सिंधिया। 2018 में जब चुनाव हुए थे मध्य प्रदेश के विधानसभा के, तब वह कांग्रेस में थे। कांग्रेस के बड़े नेता के तौर पर उनका प्रोजेक्शन था और वह चाहते थे कि उन्हें मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित किया जाए। नाराज रहे और उसकी वजह से कांग्रेस की सरकार चली गई। जोड़ तोड़ से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, Shivraj Singh Chauhan बने मुख्यमंत्री। और मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan भी इन चुनाव में, यानी 2023 में जो चुनाव हो रहे हैं, इसके पोस्टर बॉय नहीं हैं। हर तरफ भारतीय जनता पार्टी चुनाव प्रचार में सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चेहरा इस्तेमाल कर रही है। उसकी टैग ही लाइन है, मध्य प्रदेश के मन में मोदी। और जहां भी आप जाइए, मोदी जी का बड़ा बड़ा चेहरा, बड़ा पोस्टर, बड़ा चुनाव प्रचार और छोटे से कद में सिमटे नजर आ रहे हैं Shivraj Singh Chauhan. यानी 2023 का जो चुनाव है मध्य प्रदेश का, इसमें जो दो कद्दावर नेता रहे हैं अभी तक, ज्योतिरादित्य सिंधिया हो या फिर Shivraj Singh Chauhan, इन दोनों का एक तरह से एग्जिट तय हो गया है। बात अब Shivraj Singh Chauhan की। जिस तरह से चुनाव प्रचार चल रहा है, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ इस पूरे चुनाव को चला रहे हैं, उसने एक बात साफ कर दी है कि अब बहुत बड़े पैमाने पर बहुत बड़ी आपदा ना आए तो भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश में Shivraj Singh Chauhan को अपने मुख्यमंत्री उम्मीदवार के तौर पर पेश नहीं करना चाह रही, करने नहीं जा रही। और इसी क्रम में उनका यह बयान देखा जा सकता है जो खुद Shivraj Singh Chauhan ने कहा है। उन्होंने कहा कि चुनाव लड़ाना, चुनाव जिताना उनका काम है, मुख्यमंत्री कौन बनेगा इसका फैसला तो पार्टी करेगी। और पार्टी ने तकरीबन फैसला कर लिया है। जब वह हर जगह कैंपेन में उतार रही है, एमपी के मन में है Modi, MP is equal to Modi का चुनाव प्रचार है यहाँ पर। और जिस तरह से सांसदों को उतारा गया है, बड़े पैमाने पर सांसद चुनाव लड़ रहे हैं, उससे भी साफ हो गया है कि यहाँ पर अनेक चेहरे हो सकते हैं, अनेक चेहरे दिखाने की कोशिश हो रही है। और जो लोग भारतीय जनता पार्टी को जानते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री की शैली को जानते हैं, वे यह भी कयास लगा रहे हैं कि हो सकता है कि जितने सांसद या मंत्री उतरे हुए हैं उनमें से कोई भी ना बने मुख्यमंत्री, कोई नया व्यक्ति अचानक ही आए और उसे समान कमान सौंप दी जाए मध्य प्रदेश की। लेकिन यह तो तब होगा जब मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाने की तरफ बढ़ेगी। इस समय सबसे बड़ा सवाल यह है कि मध्य प्रदेश में जो स्थितियाँ हैं, क्या वह कांग्रेस की वापसी का रास्ता खोल रही हैं या पिछली बार की तरह ही भारतीय जनता पार्टी जोड़ तोड़ करके सरकार बना ले जाएगी। भारतीय जनता पार्टी के लिए निश्चित तौर पर यह चुनाव बहुत मुश्किल है। तकरीबन 20 साल से इस राज्य की कमान आगे से पीछे से जोड़ तोड़ करके किसी न किसी तरह से शिवराज सिंह चौहान के पास रही है और इसके बाद उनके खिलाफ एक एंटी इनकम्बेंसी होना बहुत स्वाभाविक है, जिसकी तोड़ करने के लिए वह पिछले छह महीनों से लगातार सक्रिय हैं, लगातार एक के बाद दूसरी योजनाओं की, परियोजनाओं की घोषणा कर रहे हैं। और इसमें उनके खिलाफ जो नाराजगी है उसका सबसे बड़ा काट लाडली योजना है, जिसके तहत साढ़े बारह सौ रुपए हर महिला को देने का वादा उन्होंने किया है। और आप देखिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो पूरे देश भर में रेवड़ी बांटने के खिलाफ बात करते रहे, लगातार भाषण देते रहे कि विपक्ष रेवड़ियाँ बांटकर सत्ता में पहुँचता है, उसका दूसरे ढंग से पालन शिवराज सिंह चौहान ने किया और हम सबने देखा कि किस तरह से एक, दो और तीन, चार कदम बढ़ाते हुए यह सारे पैसे बांटने और खास तौर से महिला वोटों को, महिला मतदाताओं को अपनी तरफ आकर्षित करने का काम पिछले छह आठ महीने से बहुत सुनियोजित ढंग से शिवराज सिंह चौहान कर रहे हैं। और आज की तारीख में अगर मजबूरी में भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मध्य प्रदेश में चुनावी सभा के दौरान अपनी तमाम योजनाओं के अलावा किसी योजना का जिक्र करना पड़ता है तो वह है लाडली योजना, क्योंकि इससे सीधे-सीधे कैश डिलीवरी नीचे तक पहुँची है और भारतीय जनता पार्टी को इससे महिला वोटों को अपने पास बुलाने, खींचने, आकर्षित करने का एक बहुत बड़ा जरिया बना हुआ है। यूँ कहिए एक संजीवनी है भारतीय जनता पार्टी के लिए, अगर वह कारगर होती है यहाँ तो। मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से भ्रष्टाचार से घिरी है, जिस तरह से उनके केंद्रीय मंत्री जिन्हें मोदी सरकार ने सीधे जमीन पर उतारा है विधायकी के चुनाव के लिए, नरेंद्र सिंह तोमर, वह उनके बेटे सीधे सीधे घिर रहे हैं, या यूँ कहिए कि उन पे जो आरोप लगे हैं, वीडियो के बाद दूसरा वीडियो आया है, जिससे यह पता चलता है कि बड़े पैमाने पर डील होने की तैयारी थी, आशंका थी, उसने मध्य प्रदेश में घोटालों की जो लंबी फहरिस्त रही है, उसमें ऐसा लगता है एक और बड़ा घोटाला जुड़ने जा रहा है। और चूँकि यह बिल्कुल ऐन चुनाव के समय हुआ है, इसलिए इसे पूरी तरह से निगेट करना, पूरी तरह से नजरअंदाज करना या डैमेज कंट्रोल कर पाना केंद्र की भाजपा सरकार के लिए मुश्किल हो रहा है और यहाँ पर भी जो लोग वोट मांग रहे हैं उनके लिए मुश्किल हो रहा है। क्योंकि नरेंद्र सिंह तोमर जो एक बहुत बड़ा चेहरा थे, बहुत बड़ा चेहरा हैं, जब मैं कह रही हूँ बड़ा चेहरा यानी मुख्यमंत्री की जो रेस चल रही है उसमें एक बड़ा दाव केंद्र की तरफ से चला हुआ बताया जा रहा था कि नरेंद्र सिंह तोमर हैं। उनके बेटे का जो ये वीडियो आया है, एक के बाद दूसरा वीडियो आया है जिसमें करोड़ों की डील की बात हो रही है, आरोप लग रहा है। इसके बाद पूरी की पूरी भाजपा में जिस तरह से अफरा तफरी है और बहुत से लोग इसके तार नाराज शिवराज सिंह चौहान से जोड़ के देख रहे हैं, यानी भारतीय जनता पार्टी में जो आपसी सर फुटव्वल है, जो संघर्ष चल रहा है, वह कई गुल खिला रहा है। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस, कांग्रेस के पक्ष में जो माहौल है, Kamalnath अपनी एक लीडरशिप ऊपर से लेकर नीचे तक एस्टैब्लिश करने में इन चुनाव में कामयाब दिखाई दे रहे हैं। और जिस तरह से उन्होंने कांग्रेस नेता Priyanka Gandhi को खास तौर से उन इलाकों में प्रचार के लिए उतारा जो आदिवासी बहुल इलाके हैं, क्योंकि अभी तक वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी का बोलबाला रहा है, लेकिन इस बार कांग्रेस के पक्ष में बड़े पैमाने पर एक वोट में मूव होने की आशंका है, एक संभावना है, जिसको कैप्चर करने के लिए, जिसे पकड़ने के लिए Kamalnath, क्योंकि वही यहाँ पर सारा का सारा चुनाव प्रचार देख रहे हैं, तो उन्होंने बड़े पैमाने पर महिला वोटों को, महिला मतदाताओं को, आदिवासी मतदाताओं को, दलित महिला मतदाताओं को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए अलग-अलग योजनाओं के साथ-साथ Priyanka Gandhi और नेताओं की पूरी टीम को उतारा है। और जिस तरह से कांग्रेस नेता राहुल गांधी नौजवानों के भीतर एक दूसरे ढंग की आशा का संचार कर रहे हैं, रोजगार की बात कर रहे हैं, भ्रष्टाचार मुक्त मध्य प्रदेश की बात कर रहे हैं, उसने कांग्रेस के पक्ष में माहौल बनाने में मदद की है। मध्य प्रदेश को अगर हम ब्रॉडली बड़े पैमाने पर छह हिस्सों में बांटें और छह हिस्सों में जिस तरह से चुनावी आकलन चल रहा है उसमें देखें तो बिंद, चंबल, मध्य क्षेत्र, महाकौशल, बुंदेलखंड, मालवा और निमाड़, इन तमाम इलाकों में जिस तरह के आकलन हैं उनको देखना समझना बेहद ज़रूरी है। और ख़ास तौर से इसलिए भी क्योंकि इन इलाकों में ख़ास तौर से जो ग्वालियर और चंबा वाला इलाका है, उन इलाकों में बताया जा रहा है कि इस बार कांग्रेस के पक्ष में ज़्यादा मतदान हो सकता है, उसे बढ़त मिल सकती है। ध्यान दीजिए, ग्वालियर, वही ग्वालियर जहां से ज्योतिरादित्य सिंधिया आते हैं, जहां से भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता आते हैं, जहां से नरेंद्र सिंह तोमर आते हैं, यह पूरा इलाका है जो अभी तक डायरेक्टली इनडायरेक्टली भारतीय जनता पार्टी का स्ट्रांग होल्ड रहा है। वहां बताया जा रहा है कि इस बार कांग्रेस के लिए स्थिति ठीक है। इसी तरह से मालवा और निमाड़ का पूरा जो इलाका है, यह इलाका ट्राइबल में बटा हुआ है। आदिवासी वोट हैं, आदिवासी सीटें हैं और साथ ही साथ निश्चित तौर पर इस इलाके में बहुत पुराना राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का काम है। लेकिन जो शुरुआती संकेत हैं, जिस तरह से चर्चाएं चल रही हैं, उसमें बताया जा रहा है कि इस बार वहां पर कई सीटों पे कांग्रेस को बढ़त मिल सकती है, यानी कांग्रेस फायदे में रह सकती है। इसी तरह से देखिए जो विंध्य का इलाका है, विंध्य के इलाके में भी कांग्रेस अभी तक अच्छा प्रदर्शन कर रही है, यानी जो उसका प्रचार प्रसार है वह पावरफुल है। और यहाँ पर शिवराज सिंह चौहान के खिलाफ बड़े पैमाने पे नाराजगी है। नाराजगी की एक बड़ी वजह यह है कि यहाँ से जीत भारतीय जनता पार्टी को हुई, बहुत सीटें मिली भारतीय जनता पार्टी को, लेकिन यहाँ से प्रतिनिधित्व नहीं मिला। और हम सब आदिवासी बेल्ट की जब बात कर रहे हैं तब पेशाब कांड की बात होती है। जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी के उनके नेता, उनके कार्यकर्ता ने एक आदिवासी व्यक्ति पर पेशाब किया जिसका वीडियो वायरल हुआ, यहाँ पर जो खबरें हैं कि इससे आदिवासी समाज में तो जो नाराजगी है वो तो है ही, लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो दबंग जातियां हैं उनमें नाराजगी इस बात को लेकर है कि उन्हें एक आदिवासी के मामले में प्रताड़ित किया गया, सजा सुनवाई गई और यह फैक्टर जो खबरें हैं वो बता रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किलें पैदा कर रहा है। और जहां तक महाकौशल की बात है, वह इलाका बहुत पुराना रहा है, यहाँ पर रस्साकशी बहुत तेज चल रही है। मध्य भारत का जो पूरा इलाका है, मध्य क्षेत्र जिसे कहते हैं, जिसमें भोपाल भी आता है। भोपाल भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत ही मुफीद जगह है। यहाँ पर दो सीटों पर कांग्रेस अच्छी टक्कर देती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी और RSS का जो कामकाज है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो पूरा दांव है, वो यहाँ पर गुल खिला सकता है। इसका भरोसा भारतीय जनता पार्टी को है। तो सवाल एक उठता है कि क्या मध्य प्रदेश की राजनीति से, मध्य प्रदेश का जो प्रोडिक्शन चल रहा है, जो आकलन चल रहा है, उसके पूरे फलक से Shivraj Singh Chouhan बाहर हो जाएँगे? इसका जवाब खुद भारतीय जनता पार्टी और केंद्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह से जुड़े हुए लोग खुद ही देते हैं। उन सबका मानना है कि प्रधानमंत्री के लिए, अमित शाह के लिए 2024 का चुनाव बहुत मायने रखता है और उन चुनाव में जीत कौन नेता यहाँ दिला पाएगा, क्योंकि मध्य प्रदेश बहुत खास है। मध्य प्रदेश में अभी भी जो लोग कांग्रेस को वोट दे रहे हैं या दे सकते हैं विधानसभा में, वे 2024 में BJP को और खास तौर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पक्ष में वोट देने वाले हो सकते हैं। यह आकलन बहुत समय से भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के पास है। ऐसे में उनके पास एक इंपॉर्टेंट पावरफुल नेता की जरूरत होगी, एक ऐसा व्हीकल जो 2024 में अधिकांश लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को जीत दिला पाए। और आज की तारीख में इसमें पका हुआ मझा हुआ नेता Shivraj Singh Chouhan ही हो सकते हैं। यह मानना भारतीय जनता पार्टी के अंदरूनी सूत्रों का है। तो क्या यह माना जाए कि अगर किसी भी तरह से भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाती है यहाँ पर मध्य प्रदेश में, जिसके आसार फिलहाल अभी नजर नहीं आ रहे, क्योंकि आज की तारीख में जब मैं आपसे बात कर रही हूं, बढ़त कांग्रेस के पास है। लेकिन हम सब जानते हैं कांग्रेस की सीटें आने के बाद भी जिस तरह से सरकार भारतीय जनता पार्टी की इसी राज्य में बनी, उस समय क्या भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से Shivraj Singh Chouhan को नकार पाएगी? यह एक बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन फिलहाल शहरी मतदाताओं के भीतर Shivraj Singh Chouhan के नेतृत्व से एक ऊब निश्चित तौर पर दिखाई दे रही है और वह ऊब यह भी दिखाई दे रही है कि जो लोग अलग-अलग पेशों से जुड़े हुए हैं वह भी कह रहे हैं कि बदलाव तो होना ही चाहिए। यानी यह चुनाव मध्य प्रदेश की धरती पर नया गुल खिलाने के लिए आतुर है। नया तो कुछ खिलेगा ही, वह नया क्या होगा यह हम सब देखेंगे। शुक्रिया।